भारत में Sputnik वैक्सीन आई है यह Sputnik वैक्सीन रूस के साथ कोलाबरेशन में डॉक्टर रेडीज हम लाए हैं इस वैक्सीन को हमने लॉंच किया है यहां पे हैदरबाद में हमने फ्राइडे को लॉंच किया था और आज यहां पे पोलो हॉस्पिटल में एक सॉफ्ट जिसके अंतरगत हम कुछ लोगों को यह वैक्सीन एड्मिनिस्टर करेंगे वह एड्मिनिस्टर करने के साथ हम यह देखेंगे कि हमारा लॉजिस्टेक्स पूरी तयारी हमारा कोल्ड चेंड पूरी तरह से सक्षम किस तरह बनाया जा सकता है उसको भारत भर में इस वैक्सी तो इसका logistics और इसको handle करने में काफी काफी चीजों का ध्यान रखना पड़ता है उस पूरी चीज की तयारी हम अच्छे से कर पाएं उस पूरी चीज को हम देख पाएं कि उसमें कोई कमी ना रहे जाए और पूरे भारत वर्ष में यह अच्छे से ले जाया जा सके इस vaccine को उस साथ हम बाकी अन्य हस्पतालों के साथ भी सेंट्रल गवर्मेंट और स्टेट गवर्मेंट उनके साथ भी टाइप करेंगे हमारा उद्देश यह है कि पूरे भारत में चाहे सेंट्रल गवर्मेंट के साथ हो चाहे स्टेट गवर्मेंट के साथ हो चाहे प्राइवेट हॉस रहे हैं यहां पर रन कर रहे हैं साथ ही साथ कुछ पाइलट सम और चलाएंगे ताकि पूरी तरह से हमारी तयारी हो जाए मुझे उमीद है कि अगले महिने के मिडल तक मिडल ऑफ जून से यह एक काफी बड़ी मात्रा में उकलब्ध होगी भारत इसका प्राइस हम अभी डिटर्मिन हमने नहीं किया लेकिन उसका प्राइस ऐसा होगा कि यह जदा से जदा लोगों को अंत्सास मिल पाए और इससे प्रैस उसका कम रहेगा आधिस्यक्ता है THIS vaccine right now we have imported to do a soft launch the idea of being the soft launch is to look at how we will be the book to establish the cold chain for the last month so we started off by establishing a cold chaind in our global distribution center after establishing that we have now have also established the the cold storage at our CFS across the metro and tier 1 cities now we are in the process of looking at at the hospitals what is the capacity both at the government as well as the private for storing this product so this product that we have imported to do the soft launch is 150,000 doses both the dose 1 and the dose 2 which will be the soft launch that we will do across a large number of cities in India post that commercial launch we will be doing it in the middle of June this is a two dose vaccine the second dose vaccine should be given 21 days after the first dose the 2DG is a product that we are currently manufacturing and scaling it up we expect to get this product per commercial launch in the month of June same thing 2DG same thing June well well झाल झाल